का हलो एब्रीवन मैं कुणाल लक्ष के या स्वागत करता हूं कि आज हम लोग से मेस्टेर का एक एलेक्टफ सब्जेक्ट है इलक्ट्रिक ट्रैक्शन ठीक है उसके बारे में हम लोग चीडिये उसके इसोप लोग धीरे करके एक जो चैप्टर है उसको हम लोग कभर करेंगे ठीक तो आपको जैसे की पता होगा लड़ी की क्लासे स्टार्ट हो चुका है अगर आप एक चुक हैं पढ़ने में या लक्ष के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म से जुरने में तो आप इस नंबर पे संपर्क कर सक करते हैं ठीक है वहां से आपको सारी जानकारी रिलेटेट तो सब्जेक्ट के लिजिए या रिलेटेट टू कोर्स के लिजिए एलेक्रिकल के रिगार्डिंग सभी आपको इस नंबर पर इंफॉर्मेशन मिल जाएगा सो अगर आप इंट्रेस्टेड हैं आपका चाहत है कि आप लक्ष से जुरें तो इस नंबर पर आप कॉल करके जो भी इंफॉर्मेशन है वहां से आप कलेक्ट कर लें ठीक सब्जेक्ट के रिगार्डिंग या फिर फीस के रिगार्डिंग सारा इंफॉर्मेशन आपको वहां पर मिल जाएगा चलिए तो मैं यहां पर अभी एक इलक्डिव सब्जेक्ट है इलक्ट्रिक ट्रैक्षarta उसके सिल्वस के डिसकरें के लिए हो यहां पर तो उसके बारे में हम लोग सिख इंगे एक की सबसे पहले electric car हो इन सब के बारे में कह लेजिए या train है है ना सारा चीज के बारे में हम लोग देखेंगे Traction का मतलब होता है कि heavy load को एक जगह से दूसरे स्थान पर स्थानांद रिद करना मतलब एक जगह से किसी भी heavy load को दूसरे जगह पर भीज देना या पहुंचा देना, है ना, इसी प्रकिरिया को, इसी एक्षन को, हम लोग कहते हैं ट्रैक्षन अब बात आती है sir, ट्रैक्षण सिस्टम क्या होता है, तो simple सी बात है, आप कोई दिवाईस का इस्तेमाल करते हैं, जिसके मदद ज़से siaht अर्थात चाहे ड्रॉइंग का या फिर आप कहलेजिए की कुछ करने का मतलब उसको एक जगह से दूसरे स्थान पर पहुंचाने का ऐसा समझ लेजिए ठीक है बाकि मैं डेफिनेशन बताऊंगा आगे आपको तो एक जगह से दूसरे स्थान पर किसी भी हैवी लोड को पहुंचाने के लिए हम किसी सिस्टम का इस्तेमाल करते हैं उसको हम लोग बोलते हैं क्या इलक्ट्रिक ट्रैक्शन समझ मैं अब इसके अंतरगत आपको ट्रेन के बारे में भी सारी जानकारी मिलने वाली है लगबग आप 80 पर बनने लगोगे कि यहां होता चली में कैसे बोर करता है जानोगे यहां पर यह आपको कहें लिजे की है कि पार्ट है उसके बारे में भी आप कुछ जानकर यहां पर हासिल करोगे तो सबसे पहले हम लोग एक करके चैप्टर वाइद देख लेते हैं कि कौन-कौन सा सब्जेक्ट में कौन-कौन सा चैप्टर आपको पढ़ना ठीक तो देखे सबसे पहले यहां पर समझें कि टोटल आपको चैव यूनित पढ़ना तो टोटल आपके पास यहां पर 6 यूनिट परना है एक एक करके हम सब के बारे में चर्चा करते हैं तो पहला यूनिट की बात अगर करें आपका तो यह आपका बेसिक ऑफ ट्रैक्शन कौन साथ बेसिक ऑफ ट्रैक्शन करने का मतलब है कि हम जो ट्रैक्शन सिस्टम है उसके से कषब लगवात्र स्ष्टम सिस्टम के अंतर गता इसके अंदर हम जो बेसिक है कि उसके अंदर अंदर हम लोग क्या परहेंगे बीसिक जो रेलवे का ए ऊसके बारे में हम लोग हासिल करेंगे कि किर जोन ऐसे कि सब्सक्वारे में इंडिया में अब यहां पे दिखिक दॉप इंजन साने यूज किया जाता है आप यहां पर देखिए दो प्रकार के से में या फिर आपक देखे ऊंगे त्यूंगे यूज किया जाता है या फिर उसके बाद करके इस्तिमालकिदार की गया वह सब्सक्वर का इसा माएन लेकिन अभव घ्रनू की सब्सक्राइण मुझूदा टाइम में तो अभी हम लोग उसके अंदर हम लोग पढ़ेंगे क्या क्या दिखें तो पढ़ेंगे हम लोग डीजल एलक्ट्रिक ड्राइब या इलक्ट्रिक ड्राइब सब्क्राइब के नियुक्त बारे में पढ़ेंगे उसका इंटरनल होता है यहां पे आपको और आइस इंजन और बढरे में नहीं पढ़ना अब्यों के ऊस्टिस करूं उसके बाद है आपका बैट्री ढराइब और इसमें apan प्राप्लम हो सकता ही तुक्त कर जाए या उस पढ़े हैं इसके बाद आपका बोल्टेज्ट बैलेंस करन्ड बैलेंस प्रोडक्शन ऑफ ह़ार्मोनिक्स इंडक्शन एफेक्ट मैं इन सब पारे में फ्रस्ट उनिटम टीक है यही है इसमें पढ़ेंगे यह तो में लोग फीचर्स वीचर्स चलिए दूसरा आपका चेप्टर जो है आपका वो कौन सा है तो यह ध्यान दिजेगा देख लेजिए यह आपका ट्रेन जैसे कि अगर देखे यहां पेमारा लगा हुआ है यह देखे सप्लाई उसकिया हुआ है तो यह अपका है इन सब के बारे में हम एक एक करके डिस्कस कर या बीच में हम और बहुत सारा स्टेप को फॉलो करते हैं इन सब के बारे में हम चर्चा करेंगे इस चाप्टर में ठीक है है अचलिए दूसरा चैप्टर है आपका power supply arrangement ठीक है power supply arrangement से समझने का ये मतलब है आप समझ लिजे कि जो electricity collect करता है यह पेंटोग्राफ मतलब कह लिजे कि पेंटोग्राफ के द्वारा इंजन कलेक्ट करता है तो वह electricity कहां से आता है है ना कहां क्णोट है जो सबस्टेशन होता है Не जो नौर्मल आप कहे लिजेगा इस को आपना होता है ऊपना होता है इन सब्सक्राइब को ऐसे होता है जिसकों मोरोठा करना जाता है यह खुद के लिए tobacan बनाता है क्योंकि यह वी एक प्रकार का तो consumer हो गया नश्य रहे होता है वह ही से यहां पर आपका रिप्र किलो वोल्ट को सब्सक्राइब सब्सक्राइब करता है तो उन सब के बारे में पढ़ेंगे जैसे कि हम आपको बताता है कभी जब आप स्टेशन से गुजर रहे होते हैं तो कभी देखिएगा कि आपको लिखा हुआ मिलेगा या फिर ऐस फिए सब्ध्यान से देखिएगा अब आप अब जर्व किजिए गांज सब चीजों को क्या होता है इसको बोलता है अब सब्सक्राइब टर्म होता यह सब स्वास्ट बना जाता है सिर्फ और सिर्फ सिर्फ रेल वे के लिए बना जाता ठीक है इसके बारे में चर्चा करेंगे इसके सब्सक्राइब कैसे होता है उसं már't तो उसका क्या ले आउट होता है कई से बना जाता है यह पी आपका जो है जय कोछ सब्सक्राइब का मतुतर होता है चैसे करेगा और कैसे कैसे हम उसको कहां कहां लगा सकते हैं उसका लेयल है इन सबके बारे में देखें गे लिस्ट आफ क्शुबमेंट इंतार dying क्या होता है सब के बारे में समझेंगे सब्सक्राइब क्या होता है इसके बारे में चर्चा करेंगे अब मालीजे जो सबस्टेशन में हमारा इसको प्रोटेक्ट कैसे किया जाता है इन सब के बारे में हम लोग चर्चा करेंगे बताएं इसको भी हम प्रोटेक्ट करते हैं कैसे इन सब सब्सक्राइब के बारे में हम लोग चर्चा करेंगे किसमें यूनीट में चलिए अगला आपका है यूनीट जैसे कि आप देखिए यहां पर इस तरह से आपको लगा हुआ कहीं भी आप देखेगा ऐसा सबस्टेशन में आपको छोटा-छोटा मिल जाएगा कहां पर तो यह सब आपका SP या SSP कुछ हैसा आपको मिलेगा ठीक ना अब यह हमारा जो होता है ट्रैक्शन सबस्टेशन है यहां से सप्लाइब भीजा जाता है जो आप देखते होंगे दो ट्रैक के ऊपर जो लगा हुआ होता है रंड जीए बारे में हम लोग डिसकस करेंगे इसम आपका overhead equipment देखें overhead equipment क्या होता है इसके बारे में आप समझना चाहें तो समझ सकते हैं मतलब जो भी equipment उपर जो supply arrangement करके या supply को हम receive करने के लिए जो arrangement बनाते हैं वही सारा चीज आ जाता है overhead equipment में overhead मतलब बाहर में या उपर मतलब open area में जिसको हम install करते हैं for example में आपको यहां बता रहा है चोटा से समझ लेजिए जैसे देखिए यह आपका pole है यह इसको हम लोग transformer लगा जिसको हम लोग बोलते हैं क्या booster transformer तो इन सब के बारे में हमाद ध्यान करेंगे यहां पर देख सकते हैं यह पोल का structure आपका अलग है में ही आएगा तो एक एक के बारे में आपको बताएंगे आपको और ध्यान रखेगा जब आप सफर कर रहे होते हैं तो एक बार जरूर किजएगा जो भी दिखता है उसको आप इग्णोर मत किजएगा देखिएगा ऐसा होता है तो जब हम लोग यहां पर पढ़ रहे करके आपका और रह году है हमारा होता है है या हमारा अपको कहें रहे ह오ले ही तो सब्सक्राइब कर देखेंगे अब यहां पर ध्यान से अगर देख पा रहे हैं तो यहां पर कंड़क्टर आपका है यह लटकाया हुआ है जिसको कि हम लोग करते हैं क्या होता है जैसे कि यहां पर देख लिए यह अंब नकेता है यहां से Video को क्या आजाता है लगा होता है कि आपको दिक्कत पर परिशानी नहीं हो कि तो प्राई है आगले हआपका एपका अलक्तिक लोको मॉटिव यूनिट फॉर में क्लासिफिकेशन और लोकुमोटिव है अप कैसे पता करेंगे वह इंजन इलक्तिरिक का है उन सब के बारे में आपको बताऊंगा कौन सा इंजन है जो इस में चलने वाला है इस यह सब के बारे में हम चर्चा करेंगे हूँ न हां यह फी तों Marvel में इन सब के बारे में हम चर्चा करेंगे ठीक है ना तो यह है नोमीन कलेचर और क्लासिफिकेशन भी हम लोग देखेंगे इसका ब्लॉक डाइग्राम भी देखेंगे इसके इंटर्नल सरकीट है उसके बारे में भी हम पढ़ेंगे उसके बाद कहता है इसके बारे में चर्चा करेंगे एक जोली सरकीट अफ लोको मोट सब्सक्राइब करेंगे इसको आप कहा दोगे क्या बोगी कह देते हूं कि देखो ऐसा यह जो है यह चोटा-चोटा टुकडा में बटा हुआ होता है उसको आप बोगी बोलते हैं उसको हम लोग क्या बोलते हैं कोच बोलते हैं बोगी किसको कहते हैं तो नीचे आपको ध्य अगर लगा हुआ है अग्यजिव साफ़र देखें यहाँ यहां पर दो है इसमें भी आपका 2 लोगा और इसमें भी आपका 2 लोगा टोटल कितना हो गया चे लेकिन अगर मालिजे कि यह नहीं होता ठीक है यह नहीं होता और सिर्फ यह कि चार आपका वील रहता है लांग वी दर त्क किसी आपको कहीं मिले गा क्या मिलेगा पततींने लिगा टीन फेरह से प्लॉए को कुछ इस तरह से हमारा इस्तेमाल किया जाना टो इन सब में और according to will arrangement maintenance of AC system उसका फिर maintenance क्या है फिर उसका पर देखिए इंवर्टर लगा हुआ फिर यहां से आपको क्या इंवर्टर है तो इसे करके क्या-क्या यूज होता है ना अंदर में सारा चीज के बारे में हम यहां पर चर्चा करेंगे ठीक है ना बहुत मज़ा आने वाला है अगर आप ढंक से पढ़ेंगे इंट्रेस्ट ल समझ जाएंगे पिछले सब्जेक्ट के बांती इसमें भी आपको दिक्कत नहीं होगा जैसे कि आप लोग पढ़ेंगे सोलर टेक्नलोजी मुझे नहीं लग रहा है कि किसी बच्चे को दिक्कत हो लेकिन ऐसा भी नहीं है हो सकता है जिनको दिक्कत हुआ बहुत सारे समझें होंगे उस चीज़ को जो कि मैंने आपको बताया है सोलर टेक्नलोजी में और एक्जाम तो अच्छा गया है यह कहीं कोई दो मत नहीं है ठीक है अब आता है यूनिट फाइव देखें यूनिट फाइव में आपको क्या पढ़ना है ट्रेक्शन मोटर और ट्रेक्शन करने लगे हम लि तो उसमें सका होता है स्ट्रक्चिर के बारे में हम लोग सिखेंगे फीर लाइट नकीत की बात करते हैं तो जो रोको होता ह। कैसा कितने प्रकार का मोटर यूज करते हैं ठीक है उसका करेक्टरिस्टिक्स फिचर्स केंटार कितने प्रकार से कोनello करें के लिए के लिए कार्णौन थे हम उसे रोकना चाहें तो हम कैसे ँ nom毗ा करेंगे उसका ताइप पढ़ेंगे इलक्ट्रिक ब्रीकिंग क्या होता है ब्रेकिंग सिरेंग क्या होता है लाइटिंग सिंगल बैटरी डवल बैटरी पैरलल ब्लॉक एस जी होजी इंडॉन जन्रेशन यह सब क्या होता है सब के बारे में पढ़ेंगे अब देखे होंगे हर एक चीज को भले आप उससे वाकिफ नहीं है या कह सकते हैं कि उसको आप जानते नहीं लेकिन अब आप जान जाएगा ना फिर आप देखेगा तब फिर आपको लगा अच्छा यह है अच्छा यह होता है कुछ ऐसा आप सिखने लगे है तो चाहिसा मोटर ही इस्तेमाल किया जाता है हमारा मोटर में ठीक है लेकिन अभी अलग हो गया अब देखिए यहां पर जैसे कि इसको बोलता है कभी आप फुली एसी ट्रेन में आप देखेगा कि उसके आगे और पीछे कुछ इस तरह से आपका कोई एक कोच बना हुआ होता है जिसमें सावारी नहीं रहता है सिर्फ और सिर्फ इसमें जो होता है जो होता है जो कि पूरे को सप्लाय प्रोवाइड करता हम सबत्ता है इसने बेहरे कुछ लिक्षा हुआ मिलेगा कौन सा मोटर मोटर कार यहां कुछ यह आपको लिखा दोर्श और होPatricka, कर सब हम आगे जब पढ़ रहा हो नहीं कि octopus यहां इसको होता है इसको बोलते हैं यहां से रिसीव करते हैं और फिर सप्लाइब भेजते हैं तो किस प्रकार से हम लाइटिंग प्रोवाइड करते हैं इन सब के बारे में चर्चा करेंगे नेक्स आता है आपका लेता हाँ लास्ट सिग्नलिंग के बारे में जैसे आप देखते होंगे कि जो रही होती है और ट्रैक पे तो ही फॉलो करता है आगर सिग्नल जैसा प्रकार से दिया हुआ है वह बिल्कुल उसी को फॉलो करेगा पुर्न एक जामपल हम समझ लेता हैं कि जैसे रेड होता है तो जब तक कि वह स्गेनल आपका चेंज नहीं हो जाता ग्रीम में अगर ग्रेन चलते रहेगे तो जो लोको पाइलट होता जो ट्रेन को ड्राइब करता है वह सिर्फ़ और सिर्फ सिर्फ को ही फॉलो करता है समझेगा थे को तो सिगनल जो है बहुत इंपोर्टेंट यह अब अल इसंब क्या मतलब होता है कैसे लोको पाइलेट समाज जाता है कि मैं क्या करना है अ जग inning को को इत्रों करके घटाना है इन सब के बारे में हम इसमें पढ़ेंगे फिर आपका सुपर्वाईजरी कंट्रोल होता है सुपर्वाईजरी कंट्रोल रिकॉर्में देखें आप देखें होंगे कभी स्टेशन आप फिस्टेशन मैं सुपर पूरे प्लाइब करें ना उसके बारे में हम लोग चरचा करेंगे कितने परकार का सिगनल होता है एक सरक्षित कितने परके सिगनल उसका क्या इस्तिमाल यह है उसका सिगनलल् Hahn कैसे हैं की से मनें कशल करता है इन सब के बारे में हम च्रचा करेंगे और कदोरे intelligent पिर यहां पर प्रकार का सप्लाइब इन सब के बारे में हम चर्चा करेंगे अब इंडिया में उसका क्या स्कीम है सब एक करके अगला देखेंगे तो कुछ ऐसा सिगनल होता है कहीं पर देखेंगे यहां पर यह प्रकार का सिगनल ही है यह भी आपका सिगनल है इसका क्या मतलब है क्या को सब सके बारे में चर्चा करेंगे यहां पर इसका क्या मतलब है ंट्रियान रख Richtung हो प्लेटफ़ॉर्म जहता है पूरा को उछी के पहले भी गोड़ा फीर सीधाल होता है हुझ叠ी के लीडार है नंबर आपको पता होगा रत वर चैनल करें करने के लिए लिजो सब्सक्राइबogo पर लिजेगा अब यह yesterday मैं आपको बता रहा हूं कि आधे अधे एक पास फ कॉलो तो प्धना ही किसी भी हाल पे थो दो अध्लosa अधा जो है वह तो आपका साथ एक तो माइक्रो प्रोसेसर है और दूसरा आपका कौन सा है इनरजी और बहुत कंफ्यूजन है आप लोगों में से इनरजी और इनरजी और इसके बाद तीन टीन अलक्तिव में आपका एक ट्रेक्शन सिस्टम भी है उसके बाद स्विच गेर प्रडक्शन है यहां पर आपको उसका भी मिल जाएगा तो आराम से इसी इलक्टिव में आपका जो है सब्सक्राइब कोई दिक्कत नहीं है वो भी आप पढ़ लिजेगा ऐसा नहीं है कि सिर्फ ट्रेक्शन ही आप पढ़ सकते हैं इसी में आपका एक सब्जेक्ट है इस्तिमेटिंग वह भी आपके लिए बहुत इंपोर्टेंट है आप अगर चाहें तो जो इसको भी आप देख सकते हैं चैनल पर पड़ा होगा स्टीम आकेडमी जो है वहां पर आपको पूरा पूरा प्लेलिस्ट बना हु से कम से कम तीन या चार सवाल मिल जाएगा किसी भी जयाए के एक्जाम में ठीक है बेसिक कोश्टन जो होता है इसा नहीं कि बहुत डीप में यह बहुत बहुत इंपोर्टेंट कह लिए एक्जाम के पॉइंट और इन फ्यूचर अगर आप जानते हैं कि आप कहीं जॉइन क जानते हैं और वहां पर आसाने से आप उसको कपर कर सकते हैं या सीख सकते हैं तो यह था और बाकि पांच पर पाइगा हम लोग करेंगे मदद करेंगे जो भी जरुद पढ़ेगा बताईएगा कि मैं जहां तक हो सकेगा उसको कोशिज करूगा कि आपका मतलब डाउट है या जो समस्य उसका समधान किया बाखी कोई फिद बैक हो और फिर किसी परकार कोई क्वारी हो तो कमेंट अपकर करके बतासे प्रमें अगले लेक्चर में